गुड मॉर्निंग क्लास। कक्षा बारहवीं की भौतिकी में आप सभी का स्वागत है। पिछले क्लास में हमने अन्योन्य प्रेरकत्व के बारे में जाना था। आज हम लोग दो लंबी परिनालिका के मध्य अन्योन्य प्रेरकत्व की गणना करेंगे। हमने अन्योन्य प्रेरण के बारे में पढ़ा था। आपको याद होगा कि अन्योन्य प्रेरण में क्या है, दो कुंडली का हम लोग प्रयोग करते हैं, जिसे क्रमशः प्राथमिक कुंडली और दूसरे को द्वितीयक कुंडली कहते हैं। हम लोग एक लंबी परिनालिका के लिए स्वप्रेरण की गणना पिछले क्लास में किए थे। अब दो लंबी परिनालिका के लिए आज अन्योन्य प्रेरण की गणना करने वाले हैं। तो इसके लिए सबसे पहले चित्र बना लेते हैं। तो देखिए, मान लो हमारा एस वन एक लंबी परिनालिका है, है ना। एस क्यों लिखे हैं? क्योंकि परिनालिका को अंग्रेजी में सोलेनॉइड्स बोलते हैं, इसलिए यहाँ पे एस अक्षर का प्रयोग किया गया है। ठीक, मान लो एस वन व एस टू दो लंबी क्या है, परिनालिका है। ये एस टू, देखिए एस वन और एस टू दो लंबी परिनालिका है, है ना। परिनालिका एस वन परिनालिका एस टू से साथ पूरी तरह से घिरी हुई है। दोनों के अक्ष क्या है, समाक्ष है, मतलब दोनों का जो अक्ष है वह क्या है, समान है, तो इसीलिए हम लोग समाक्ष बोले हैं। ठीक, तो हमने कहा मान लो एस वन व एस टू दो लंबी परिनालिका है। परिनालिका एस वन परिनालिका एस टू के साथ पूरी तरह से घिरी हुई है। दोनों क्या है, समाक्ष हैं। दोनों की लंबाई क्या है, दोनों की लंबाई एल है। ठीक, दोनों परिनालिकाओं की लंबाई एल है और एस वन और एस टू में प्रति एकांक लंबाई फेरों की संख्या कितनी है, क्रमशः एन वन व एन टू है। यहाँ तक सभी को समझ में आया है। हमने चित्र के अनुसार यहाँ पे वर्णन किया है। ठीक, अब देखते हैं परिनालिका एस वन में, परिनालिका एस वन में यदि आई वन धारा प्रवाहित हो रही है तो उसके अंदर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता। लिखते हैं परिनालिका, परिनालिका एस वन, मेरे साथ आप लोग भी लिखते जाइए। परिनालिका एस वन में आई वन धारा प्रवाहित हो रही है हो तो उसके अंदर चुंबकीय क्षेत्र की तीव्रता कितनी आ जाएगी? पिछले क्लास में हमने पढ़ा है किसी परिनालिका में चुंबकीय क्षेत्र कितना होता है, म्यू ज़ीरो एन आई, है ना। तो यहाँ पे क्या है, I one धारा प्रवाहित हो रहा है तो क्या हो जाएगा, तीव्रता आ जाएगी हमारे पास बी वन। मान लीजिए परिनालिका एस वन है तो हम लोग लेते हैं B one, B one is equal to mu naught N one I one. ठीक, ये हो गया हमारा समीकरण नंबर वन। अब परिनालिका एस टू से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स, परिनालिका एस टू से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स निकालेंगे। परिनालिका एस टू से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स का फॉर्मूला सभी को मालूम है, क्या होता है, phi is equal to N B A. तो हम लोग यहाँ पे बी वन और ए लिखेंगे, जहाँ पे ए क्या है, परिनालिका एस वन का क्षेत्रफल है। ठीक, अब देखते हैं, देखते हैं कि ये तो आ गया हमारा परिनालिका एस टू से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स। चूँकि हमें संपूर्ण चुंबकीय फ्लक्स निकालना है तो इसके लिए इसमें कितनी फेरों की संख्या है उसकी ज्ञा, उसका मान हमें ज्ञात होना चाहिए। तो हम निकालेंगे, संपूर्ण फ्लक्स आ जाएगा, संपूर्ण चुंबकीय, चुंबकीय फ्लक्स आ जाएगा हमारे पास फाई किसमें, फाई टू में, किसके कारण, प्राथमिक कुंडली एस वन के कारण, है ना। इज इक्वल टू आएगा बी वन ए इंटू कुल फेरों की संख्या कितनी आएगी, एन टू इंटू एल। ये आप इस फॉर्मूले से निकाल सकते हैं, N is equal to N into L. पिछले अन्य स्वप्रेरण में हमने इसके बारे में बताया था। ठीक, कुल फेरों की संख्या निकालने के लिए प्रति एकांक लंबाई में फेरों की संख्या गुणित कुल लंबाई। ठीक, तो इस वैल्यू में हम लोग क्या है बी वन का मान यहाँ पे रखेंगे समीकरण एक से। तो यहाँ लिखते हैं समीकरण एक से, तो हमारे पास आ जाएगा बी वन का मान यहाँ पे रखने पर आएगा, क्या आ जाएगा phi two one is equal to आएगा बी वन का वैल्यू कितना है mu zero N one I one into A N two L, इतना आया। इसको जमा के लिखते हैं phi two one is equal to आएगा mu zero N one N two L A और I one. ये आ गया हमारा समीकरण नंबर दो। यहाँ तक सभी का क्लियर है। देखिए हमने कुछ नहीं किया है, हमने बद्ध चुंबकीय फ्लक्स का मान निकाला है। अब अन्योन्य प्रेरण से हमें ज्ञात है, क्या ज्ञात है, परंतु हम लोग को अन्योन्य प्रेरण से ज्ञात है क्या कि phi two one is equal to होगा M two one into I one. ठीक, तो यहाँ हमने देखो इसे मानते हैं समीकरण तीन, तो समीकरण दो और समीकरण तीन दोनों का दायां दायां बराबर तो बायां बायां बराबर होगा। तो हम लोग इसे बायां बायां बराबर लिखेंगे और जो कटेगा उसे कटाएंगे और जो बचेगा उसे बचाएंगे। तो हमारे पास आ जाएगा क्या, समीकरण लिखते हैं समीकरण दो व तीन से, समीकरण दो और तीन से हमारे पास आएगा M two one into I one is equal to mu zero N one N two L A I one. I one से I one क्या है, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो हमारे पास आएगा M two one is equal to mu naught N one into N two L A. ये आ गया परिनालिका में स्वप्रेरकत्व का मान। अब अब देखिए ये तो हमने निकाला परिनालिका एस वन में I one धारा प्रवाहित करने पर। अब क्या होगा यदि दूसरी परिनालिका में धारा प्रवाहित करें तो पहले परिनालिका में क्या है, चुंबक अन्योन्य प्रेरण कितना आएगा, क्या पता वो ज़्यादा आ जाए या क्या पता वो कम आ जाए, तो इसका भी मान हम लोग को ज्ञात होना चाहिए। तो ये आ गया एक परिनालिका के लिए, है ना।
यह आया दूसरे परिनालिका में अन्योन्य प्रेरण का मान। इसे हम लोग लेते हैं समीकरण नंबर चार। अब हम लोग इसी प्रयोग को दूसरे परिनालिका के लिए दोहराते हैं। तो हम लोग पहले दूसरे परिनालिका में आई टू धारा प्रवाहित करेंगे। तो हम लोग लिखते हैं एस टू परिनालिका में, ये दूसरी स्थिति है, परिनालिका एस टू में आई टू धारा प्रवाहित करने पर क्या आ जाएगा, उससे बद्ध चुंबकीय फ्लक्स कितना लेते हैं, बी टू लेते हैं। B two is equal to आएगा म्यू जीरो एन टू और आई टू। यहाँ तक सभी का क्लियर है। अब एस वन के प्रत्येक फेरे से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स कितना आ जाएगा, एस वन से बद्ध संपूर्ण चुंबकीय फ्लक्स, संपूर्ण चुंबकीय फ्लक्स कितना आ जाएगा, phi one two is equal to आएगा B two A into N one L. ठीक, अब हम लोग बी टू का मान इसमें रखेंगे तो आ जाएगा हमारे पास फाइव, सॉरी हाँ, phi one two is equal to B two का मान कितना है, mu zero N two I two N one L into A. इसको अच्छे से लिखते हैं तो आ जाएगा, जमा के लिखेंगे तो phi one two is equal to आएगा mu zero N one N two A L I two. ये आ गया समीकरण नंबर पाँच। परंतु हम लोग को मालूम है, क्या मालूम है, अन्योन्य प्रेरण से फाई हम लोग निकालेंगे इसमें वन टू, मतलब अन्योन्य प्रेरण किसमें, प्राथमिक कुंडली में, धारा किसमें प्रवाहित हो रही है, द्वितीय कुंडली में। याद रखेंगे ये कैसे लिखे हैं हम लोग, फाई अन्य किसमें निकल निकाल रहे हैं, प्राथमिक कुंडली में, और धारा किसमें प्रवाहित हो रही है, द्वितीय कुंडली में। अर्थात द्वितीय कुंडली में धारा प्रवाहित करने पर प्राथमिक कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स फाई वन टू, ठीक, इज इक्वल टू आ जाएगा कितना आएगा? देखिए M one two into I two, इसे लेते हैं समीकरण नंबर सिक्स। ठीक, इक्वेशन फाइव एंड सिक्स दोनों क्या है? बराबर है। दाएं दाएं बराबर तो क्या है, बायां बायां भी क्या होगा? बराबर होगा। तो लिखते हैं समीकरण पाँच व छः से, तो दायां दायां बराबर तो क्या हो जाएगा, बायां बायां भी बराबर हो जाएगा। तो N one N two A L I two, I two से आई टू क्या है, कैंसिल आउट हो जाएगा। तो हमारे पास आएगा M one two is equal to mu zero N one N two A और एल। ये आ गया प्राथमिक कुंडली में अन्योन्य प्रेरकत्व का मान, और ये आ गया द्वितीयक कुंडली में अन्योन्य प्रेरकत्व का मान। तो दोनों क्या है, बराबर हैं। आप देखिए समीकरण चार और समीकरण पाँच दोनों क्या है, बराबर हैं। ठीक, तो धारा किसी भी कुंडली में प्रवाहित किया जाए, है ना, उसका अन्योन्य प्रेरकत्व का मान सदैव वही होता है। तो हम लोग लिखते हैं समीकरण चार व सात दोनों क्या है, समान है। अतः M two one is equal to M one two, है ना। तो इस प्रकार अन्योन्य प्रेरकत्व का हम लोग मान निकाल सकते हैं कि m is equal to आएगा mu zero N one N two A into L. तो ये आ गया दो परिनालिकाओं के मध्य अन्योन्य प्रेरण गुणांक का मान। अब इस अन्योन्य, यदि इसके अंदर मतलब परिनालिका के अंदर चुंबकीय पदार्थ है ना, क्रोड में कुछ चुंबकीय पदार्थ रख दिया जाए तो क्या होगा, यदि क्रोड की चुंबकशीलता, क्रोड की चुंबकशीलता, यदि क्रोड की जो चुंबकशीलता है वह है म्यू, है ना, तो आएगा हमारे पास M is equal to mu N one N two A into L.
यही क्या है, किसी दो लंबी परिनालिकाओं के मध्य अन्योन्य प्रेरकत्व का मान है और यह कई बातों पर निर्भर करता है। देखते हैं किसमें किसमें निर्भर करेगा। प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या, द्वितीयक परिनालिका में फेरों की संख्या, क्षेत्रफल पर और लंबाई पर और माध्यम की चुंबकशीलता पर। देखिए किन किन बातों पर निर्भर करता है अन्योन्य प्रेरकत्व का मान। देखिए इसे हम लोग और भी शॉर्ट फॉर्म में या कहें तो इस वैल्यू में भी लिख सकते हैं। हम लोग एन वन का मान यहाँ से रखेंगे, निकालेंगे, है ना, एन वन एन टू का मान, तो ये आ जाएगा। एन वन का मान आएगा capital N upon L, N two का मान आएगा capital N two upon L. तो दोनों वैल्यू रखेंगे तो एक एल कैंसिल आउट हो जाएगा और आ जाएगा M is equal to mu N one N two into A upon L. ठीक, तो आप कंफ्यूज मत हो, यहाँ तक लिखेंगे तो पर भी सही है और यहाँ तक बनाएंगे तब तो और भी सही है। ठीक, तो अब देखते हैं परिनालिका में जो अन्योन्य प्रेरकत्व है वह किन किन बातों पर निर्भर करता है। तो देखते हैं सबसे पहले प्रत्येक परिनालिका में फेरों की संख्या पर। परिनालिका में फेरों की संख्या अधिक होने पर अन्योन्य प्रेरकत्व का मान अधिक होता है। दूसरा है परिनालिका में के अनुप्रस्थ काट के क्षेत्रफल पर, अर्थात अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल अधिक होने पर अन्योन्य प्रेरकत्व का मान अधिक होता है। तीसरा है परिनालिका की लंबाई पर। परिनालिका की लंबाई अधिक होने पर अन्योन्य प्रेरकत्व का मान कम हो जाता है, जैसे कि यहाँ, क्योंकि यह क्या है, व्युत्क्रमानुपाती होता है लंबाई। और चौथा है परिनालिका की क्रोड की चुंबकशीलता पर। परिनालिका के अंदर अधिक चुंबकशीलता की क्रोड रखने पर उसके मध्य अन्योन्य प्रेरकत्व का मान बढ़ जाता है। तो इस प्रकार से हम लोग परिनालिका के लिए अन्योन्य प्रेरकत्व का मान निकाले। अब हम समतल वृत्ताकार कुंडली के मध्य अन्योन्य प्रेरण की गणना करेंगे। अब हम लोग देखते हैं दो समतल वृत्ताकार कुंडलियों के बीच अन्योन्य प्रेरकत्व, है ना। तो इसके लिए सबसे पहले चित्र बना लेंगे। मान लो P और S क्या है, प्राथमिक और द्वितीयक कुंडली है। ये है प्राथमिक कुंडली और इसी के समीप क्या है, एक और कुंडली हम लोग बनाते हैं जो है द्वितीयक कुंडली। यह है प्राथमिक कुंडली पी और यह है द्वितीयक कुंडली एस, जो एक दूसरे के क्या है, समाक्ष रखी गई है। ठीक, इनकी त्रिज्याएं क्रमशः आर वन और are to है तथा प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या एन वन और द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या है एन टू। ठीक, यहाँ तक सभी का क्लियर है। हमने माना, देखिए मान लो प्राथमिक कुंडली पी और द्वितीय कुंडली एस दोनों एक दूसरे के क्या है, समाक्ष में रखी हुई है। प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या एन वन तथा त्रिज्या आर वन तथा द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या एन टू तथा त्रिज्या are to है। यदि प्राथमिक कुंडली में आई धारा प्रवाहित करते हैं तो द्वितीय कुंडली से बद्ध चुंबकीय क्षेत्र हो जाएगा B is equal to, मालूम है formula, mu zero upon four pi two pi N one I upon R one, है ना। ये क्या है, प्राथमिक कुंडली से बद्ध, प्राथमिक कुंडली से बद्ध चुंबकीय क्षेत्र का मान है। ठीक, तो द्वितीय कुंडली में क्या है, प्रेरित द्वितीय कुंडली में क्या है, देखिए प्राथमिक कुंडली में हम लोग धारा प्रवाहित कर रहे हैं तो जो चुंबकीय फ्लक्स बद्ध होगा वह परिवर्तन होगा द्वितीय कुंडली के साथ, है ना। तो हम लोग लिखेंगे द्वितीय कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स, द्वितीयक कुंडली से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स, चुंबकीय फ्लक्स कितना आ जाएगा, phi is equal to N B N two होगा, क्योंकि द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या एन टू है, तो N two B A, A के जगह में ए टू। ठीक, ए टू का मान आ जाएगा कितना, पाई आर स्क्वायर, तो पाई are to square, तो वैल्यू रखेंगे तो ये आएगा phi is equal to N two, B का मान रखेंगे तो ये आएगा, यहाँ से हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, ये दो से कैंसिल आउट होगा तो ये हो जाएगा mu zero N one I upon R one. तो ये वैल्यू बी के जगह में ये रखेंगे तो ये आएगा mu zero N one I upon two R one into A two का मान आएगा पाई are to square. यहाँ देखिए हमने इसमें क्या है वैल्यू को पुट किया है, एन टू बी का मान आया है mu zero N one I upon two R one, यहाँ से टू के साथ यहाँ पे डिवाइड हुआ है, ठीक। और ए का मान, ए टू का मान हमने निकाला है पाई आर स्क्वायर से, तो ये द्वितीय कुंडली के लिए है तो यहाँ पे त्रिज्या भी द्वितीय कुंडली का लिया गया है, ठीक। अब हम लोग को अन्योन्य प्रेरण से पता है, क्या पता है, फाई इज इक्वल टू होता है एम आई। तो ये हो गया समीकरण नंबर एक, ये हो गया समीकरण नंबर दो और ये हो गया हमारा समीकरण नंबर तीन। तो समीकरण दो और तीन से, समीकरण दो व तीन से क्या है, दायां दायां बराबर तो बायां बायां भी क्या होगा, बराबर हो जाएगा। तो हमारे पास आएगा M I is equal to आ जाएगा N one mu zero N one N two I pi R two square upon two R one, ठीक। तो आई से आई क्या है, कैंसिल आउट हो जाएगा, तो आ जाएगा, आ जाएगा हमारे पास M is equal to mu zero N one N two upon two R one into pi R two का स्क्वायर। ये आ गया दो समतल वृत्ताकार कुंडली के लिए अन्योन्य प्रेरकत्व का मान। यदि कुंडली के केंद्र की चुंबकशीलता म्यू हो, यदि कुंडली के केंद्र की चुंबकशीलता म्यू है तो आ जाएगा हमारे पास M is equal to mu N one N two upon two R one into pi R two square. अब यह किन किन स्थितियों पर निर्भर करता है, किन किन मानों पर निर्भर करता है? तो सबसे पहले माध्यम की चुंबकशीलता पर, है ना, क्रोट की चुंबकशीलता पर, प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या, द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या, प्राथमिक कुंडली की त्रिज्या और द्वितीय कुंडली की त्रिज्या पर यह क्या है, निर्भर करता है। तो देखिए, प्राथमिक कुंडली में फेरों की संख्या बढ़ाने पर या द्वितीय कुंडली में फेरों की संख्या बढ़ाने पर अन्योन्य प्रेरकत्व बढ़ जाएगा। द्वितीय कुंडली की त्रिज्या बढ़ाने पर अन्योन्य प्रेरकत्व बढ़ जाएगा। माध्यम की क्या है, चुंबकशीलता बढ़ाने पर क्या है, अन्योन्य प्रेरण बढ़ जाएगा, है ना। और इसको हम लोग क्षेत्रफल भी लिख सकते हैं। तो द्वितीय कुंडली का क्षेत्रफल बढ़ाएंगे तो भी क्या है, अन्योन्य प्रेरकत्व बढ़ जाएगा। लेकिन लेकिन यहाँ पे एक बात ध्यान रखिए कि प्राथमिक कुंडली की जो त्रिज्या है उसे बढ़ाएंगे तो अन्योन्य प्रेरण क्या है, घट जाएगा। ठीक, तो इस प्रकार से हमने दो समतल वृत्ताकार कुंडलियों के बीच अन्योन्य प्रेरकत्व का गणना किया। अब देखते हैं भंवर धारा किसे कहते हैं। तो भंवर धारा क्या होता है, सबसे पहले इसका इतिहास जान लेते हैं। सर्वप्रथम सन अठारह सौ पंचानवे में वैज्ञानिक फोको ने ज्ञात किया कि जब किसी भी आकृति या आकार के चालक को किसी चुंबकीय क्षेत्र में चलाया जाता है, अर्थात उसको क्या है, स्थिति परिवर्तन किया जाता है, मतलब उसे तेजी से घुमाया जाता है, है ना, ये मतलब है इसका, या उसे गोल गोल घुमाया जाता है या समांतर घुमाया जाता है, है ना, या उसमें परिवर्तनीय परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है, तो उस चालक से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है। अतः उस चालक में प्रेरित धाराएं उत्पन्न हो जाती है जो जल में उत्पन्न भंवर के समान चक्करदार होती है। अतः इन धाराओं को भंवर धाराएं कहते हैं और आविष्कारक के नाम पर ही इन्हें फोको धाराएं भी कहते हैं। क्या होता है, जब किसी चालक को चुंबकीय क्षेत्र में चलाया जाता है तो क्या होता है, किसी चालक को परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र में रखा जाता है तो उस चालक से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में क्या होता है? परिवर्तन होता है। और चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होने से हमें मालूम है कि उस चालक में क्या हो जाती है? प्रेरित धाराएँ उत्पन्न हो जाती है। यह प्रेरित धाराएँ कैसी होती है? जल में उत्पन्न भंवर। भंवर सभी को पता है। भंवर क्या होता है? तालाब में पत्थर फेंक पत्थर फेंकने पर जो भंवर उत्पन्न होता है, है ना, देखेंगे गोल गोल जो वेव्स निकलते हैं उन्हीं को भंवर कहते हैं, ठीक। तो उन्हीं के समान यह धाराएँ भी चक्करदार होती है और इन धाराओं को इसलिए भंवर धारा कहते हैं। और आविष्कारक क्या है? फोको नामक वैज्ञानिक ने इसका आविष्कार किया है, तो इसलिए इसे फोको धारा भी कहते हैं। अब देखते हैं इसकी परिभाषा। जब किसी चालक से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन किया जाता है तो उस चालक में जल में उत्पन्न भंवर के समान चक्करदार प्रेरित धाराएँ उत्पन्न होती है, जिन्हें भंवर धाराएँ कहते हैं। तो भंवर धारा क्या है अगर पूछा जाए तो आपको लिखना है, जब किसी चालक से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन किया जाता है तो उस चालक में जल में उत्पन्न भंवर के समान चक्करदार धाराएँ उत्पन्न होती है। इन तो इन धाराओं को भंवर धाराएँ कहते हैं। लेंज के नियमानुसार प्रेरित धाराओं अर्थात भंवर धाराओं की दिशा इस प्रकार होती है कि वे चालक के गति अथवा परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र का विरोध कर सके। भंवर धाराओं के इस प्रभाव को अवरोधक प्रभाव भी कहते हैं। भंवर धारा को का मान चालक के प्रतिरोध पर निर्भर करता है। यदि चालक का प्रतिरोध अधिक है तो भंवर धाराओं का मान कम होता है। इसके विपरीत यदि प्रतिरोध कम है तो भंवर धाराओं का मान अधिक होता है। भंवर धाराओं के कारण ही चालक क्या हो जाती है? गर्म हो जाती है। ये सभी बातें आप याद रखिए, ये एग्जाम में पूछा जाता है कि भंवर धाराओं को अवरोधक प्रभाव भी कहते हैं, भंवर धारा के कारण चालक गर्म हो जाता है, है ना, और प्रतिरोध अधिक होता है तो भंवर धारा का मान कम होता है। ये सभी एग्जाम में काफ़ी महत्वपूर्ण साबित होते हैं, ठीक। अब भंवर धाराओं का प्रायोगिक प्रदर्शन, इसके लिए देखिए सर्वप्रथम चित्र बना देते हैं। इसमें क्या है, तांबे के एक आयताकार प्लेट लेते हैं जो ओ में जाने वाली क्षैतिज अक्ष पर विद्युत चुंबक एन एस के ध्रुव खंडों के मध्य स्वतंत्रता पूर्वक गति कर सकती है। इसमें देखिए चित्र में एक तांबे का चालक लिया गया है जो चुंबक एन एस एन एस क्या है, एक चुंबक है, इसके मध्य बिंदु ओ से क्या है, वो स्वतंत्रता पूर्वक गति कर सकती है। ठीक, जब विद्युत चुंबक में विद्युत धारा प्रवाहित नहीं की जाती तो तांबे के प्लेट स्वतंत्रता पूर्वक गति करती है। हवा के घर्षण के कारण इसका आयाम धीरे धीरे कम होने लगता है और अंत में कुछ समय के पश्चात यह रुक जाती है। किंतु जब तांबे की प्लेट गति कर रही होती है तो उस समय विद्युत चुंबक में विद्युत धारा प्रवाहित करते हैं तो तांबे की जो प्लेट होती है वह तुरंत ही रुक जाती है, तुरंत रुकती है, है ना। इसका कारण यह है कि जब प्लेट में चुंबकीय क्षेत्र में गति करता है, इसका कारण यह है कि जब यह प्लेट इस चुंबकीय क्षेत्र में जो गति करता है तो उससे बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में परिवर्तन होता है, अतः उसमें भंवर धाराएँ उत्पन्न हो जाती है जो प्लेट के गति का विरोध करती है। फलस्वरूप प्लेट तुरंत ही रुक जाता है। अब देखते हैं भंवर धाराओं से हानि क्या होती है और उन्हें कम करने का उपाय। तो देखिए ट्रांसफार्मर, डायनेमो, प्रेरण कुंडली इत्यादि के क्रोड क्या है, मुलायम लोहे के बने होते हैं। इन उपकरणों में प्रत्यावर्ती धारा जिसे आगे पढ़ने वाले हैं प्रवाहित होती है तो क्रोड से बद्ध चुंबकीय फ्लक्स में भी परिवर्तन होता है। फलस्वरूप क्रोड में भंवर धाराएँ उत्पन्न हो जाती है जिससे वे गर्म हो जाती है। इस प्रकार विद्युत ऊर्जा का ऊष्मा ऊर्जा के रूप में क्षय होने लगता है। क्रोड में भंवर धाराएँ उत्पन्न होती है तो क्या होता है, क्रोड गर्म हो जाता है और क्रोड गर्म हो जाता है तो विद्युत ऊर्जा का ऊष्मा के रूप में ऊष्मा निकलने लगता है, उसमें ताप निकलने लगता है ना, तो ऊष्मा के रूप में वहाँ पे क्षय होने लगता है। ठीक, और है भंवर धाराओं के मान को कम किस प्रकार से कर सकते हैं, है ना। तो भंवर धाराओं का को कम करने के लिए मतलब इसका मान तो हम लोग शून्य नहीं कर सकते, लेकिन हाँ कुछ कम कर सकते हैं, इसका कुछ लिमिटेशन है। तो क्रोड पटलित बनाए जाते हैं, है ना। भंवर धाराओं के मान को कम करने के लिए ट्रांसफार्मर के क्रोड पटलित बनाए जाते हैं, अर्थात अलग-अलग।
मुलायम लोहे की पट, क्रोड पटलित माने मुलायम लोहे की कई पट्टियाँ लेते हैं और उन्हें विद्युत रोधी पदार्थ जैसे वार्निश इत्यादि की तह एक दूसरे के तह देकर एक दूसरे के ऊपर रखकर आवश्यक मोटाई की बना लेते हैं। ऐसा करने से क्रोड का प्रतिरोध होता है, वह बढ़ जाता है और भंवर धाराओं का मान क्या होता है, कम हो जाता है। ठीक, तो ये प्रश्न कई बार पूछा जाता है कि बताओ ट्रांसफार्मर के क्रोड पटलित क्यों बनाए जाते हैं? तो ट्रांसफार्मर के क्रोड पटलित भंवर धाराओं को कम करने के लिए बनाए जाते हैं। अब भंवर धाराओं से हानि के साथ साथ कुछ अनुप्रयोग भी है, है ना। भंवर धाराओं को अवरोधक प्रभाव और ऊष्मीय प्रभाव के अनुप्रयोग विभिन्न उपकरणों व यंत्रों में किए जाते हैं। तो पहला है धारा मापी को रुद्ध दोल बनाने में। धारा मापी की कुंडली तांबे के विद्युत रोधी तार को एल्यूमिनियम के फ्रेम पर लपेट कर बनाई जाती है। क्या जब कुंडली विक्षेपित होती है तो ढांचे में भंवर धाराएँ उत्पन्न हो जाती है जो कुंडली की गति का विरोध करती है। अतः कुंडली विक्षेपित होकर इधर उधर बिना हिले क्या है, शीघ्रता से रुक जाती है। ठीक, जब धारा मापी पढ़े थे तो उसमें क्या होता है, उसमें विक्षेप उत्पन्न होता है तो भंवर धारा के कारण ही क्या है, उसमें कुंडली गति का आपेक्ष और गति का विरोध करती है, इसीलिए वह जो धारा प्रवाहित होती है तो वो तुरंत ऐसे जाके रुक जाती है, वह और इधर फ्लैक्चुएट नहीं होती रहती है। तो यहाँ पे इसका प्रयोग किया जाता है धारा मापी को रुद्ध दोल बनाने के लिए। दूसरा है प्रेरण भट्टी में। यदि किसी धातु को तीव्र परिवर्तनशील चुंबकीय क्षेत्र में रख दिया जाए तो उसमें प्रबल भंवर धाराएँ उत्पन्न होती है। फलस्वरूप इतनी ऊष्मा उत्पन्न होती है कि धातु पिघल जाते हैं। यह क्या है, प्रेरण भट्टी का सिद्धांत है। और तीसरा है विद्युत ब्रेक बनाने में। विद्युत ट्रेनों को रोकने के लिए विद्युत ब्रेक का उपयोग किया जाता है। जो आजकल बुलेट से ट्रेन चल रही है उसमें इसका प्रयोग किया जाता है। पहिए की धुरी के साथ धातु का एक ड्रम लगा होता है जो पहिए के साथ साथ घूमता है और जब ट्रेन को रोकना होता है तो ड्रम के पास तीव्र चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न कर दिया जाता है, जिससे ड्रम में तीव्र भंवर धाराएँ उत्पन्न होती है जो ड्रम के साथ साथ पहिए को भी रोक देती है। और चौथा है प्रेरण मोटर में। यदि घूमते हुए चुंबकीय क्षेत्र में धातु का एक बेलन रख दिया जाए तो बेलन में भंवर धाराएँ उत्पन्न हो जाती है जो घूमते हुए चुंबकीय क्षेत्र और बेलन के बीच आपेक्षिक गति का विरोध करती है। अतः बेलन भी क्या होता है, घूमने लगता है। यही प्रेरण मोटर का सिद्धांत है। ठीक, तो इस प्रकार हमने भंवर धाराओं के अनुप्रयोगों के बारे में पढ़ा है।
अब देखते हैं आगे। आगे में देखिए यहाँ पे कुछ तथ्यात्मक प्रश्न है जो एग्जाम में क्या है पूछे जाते हैं, तो विद्यार्थी इसको पढ़ेंगे। ठीक, यहाँ पे कई बहुत सारे बोधात्मक प्रश्न दिए हैं, इन सभी को क्या है बारी बारी पढ़ेंगे और जहाँ समझ में नहीं आएगा वहाँ पे पूछेंगे। एग्जाम में यहाँ से भी प्रश्न आता है कि चित्र प्रेरित धारा की दिशा को क्या है बताने के लिए, तो ये विभिन्न अलग-अलग स्थितियां हैं जिसमें प्रेरित धारा की जो दिशा है वह ज्ञात करना होता है। यहाँ पे देखिए ये वाला चित्र भी दिया गया है, अलग-अलग स्थिति में जो प्रेरित धारा की दिशा है वह किस प्रकार से होती है वो यहाँ पे बताया गया है। तो विद्यार्थी इन सभी प्रश्नों को हल करेंगे और अपने फेयर कॉपी में नोटेशन बनाते जाएंगे जितना पढ़ाया जा रहा है उसे, है ना, और जहाँ समझ में नहीं आएगा वो पूछेंगे। ठीक है, तो आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।